हाई गाईज वेलकम इन आवर चैनल माई सेल्फ ही मंजीत और आज मैं आपको बताने वाला हूं डिजाइन ओफ इस्टील स्ट्रक्चर सब्जेक्ट में टाइप्स आफ ज्वाइट तो जो रिवेटेट कनेक्शन होता है इसके जो ज्वाइट होते हैं यह दो प्रकार की होती है एक होता है लेब जॉойंट और एक होता है लेब जॉइंट क्या होता है यह होता है द्वेटेल इन वीच टू डू मैंबर्स आर कणेक्टेट बाई ओवरेपिंग इंच अधर फार और इसлек हॉत को जो जब दो याँ दो से अधिक स्टिल के प्लेटों को लो ROB करना होता है तो एक स्टील प्लेट के ऊपर दूसरा वाला स्टील प्लेट रख दिया जाता है उसके बाद उस प्लेट में होल करके उसे में रिविट डाल करके जॉइंट कर दिया जाता है यह जब एक स्टील प्लेट के ऊपर दूसरा वाला प्लेट रख करके जॉइंट करेंगे तो इस के ज्वाइन को कहते हैं लैब ज्वाइन क्या होता है दिज्वाइन टू मेंबर्स आर कनेक्टेड बट अगेंस्ट इच अधर वाइब प्रोवाइडिंग अकवर्ट प्लेट ऑन और बोथ साइट्स आप ज्वाइन नोन एज बट ज्वाइन जब दो यादो से अधिक स्टील प्लेटों को बट ज्वाइन के माध्यम से ज्वाइन करना होता है तो दोनों ही स्टील प्लेट को एक दूसरे से सटा करके रख दिया जाता है उसके बाद जहां पर वो ज्वाइन होता है जब दोनों स्टील प्लेटों को सटा कर रख दिया गया तो जहां भी ज्वाइन होत आई इसको फिगर में देख लेते हैं लेब जॉइंट की बात करें तो जैसा कि मन आपको बताए कि जो होता है एक स्टील प्लेट के ऊपर दूसरी वाली स्टील की प्लेट रख करके जॉइंट किया जाता है अब यहां पर जो रिवेट का लाइन है वह एक रिवेट लाइन भ का नंबर जो होता है एक दो तीन चार हो सकता है अब जैसे मालेजी आपका एक स्टील प्लेट अगर यह उसके क्रॉस सेक्षन की बात करें हम एक स्टील प्लेट यह हो गया ठीख है दूसरा स्टील प्लेट यह हो गया अब यहां पर क्या किया गया है कि एक स्टील प्लेट के ऊपर दूसरा स्टील प्लेट रख दिया गया है और यहां पर रिवेट लगा दिया गया है इसे कहते हैं लैप जॉइंट यहां पर रिवेट लाइन का जो रो है वो एक ही है तो इसे कहते हैं सिंगल लैप जॉइंट ठीक है यह क्रॉस सेक्षन है उसका दिख रहा है यहीं पुड़ा फ्रेंट व्यू की बात करें तो एक प्लेट यह हो गया और दूसरा प्लेट यह हो गया ठीक है और यहां पर रिवेट लगा दिया गया है लंबर आफ रिवेट कितने भी हो सकते हैं वो डिपेंड करेगा कि इस प्लेट का ब्रिथ कितना है बट हमें यहां पर क्या है रिवेट लाइन से मतलब है यहां पर रिवेट लाइन एक है तो इसको बोलेंगे सिंगली रिवेट लैब जॉइंट यहां पर जो रिवेट लाइन का रो है वो एक है इसलिए इसको सिंगली रिवेट लैब जॉइंट बोलेंगे तो यह है लैप जॉइंट यदि बट जॉइंट की बाप करें बट जॉइंट में क्या करते हैं कि मानों यह दो इस्टील प्लेट है एक इस्टील प्लेट यह हो गया और दूसरे सटा करके पहले रख देते हैं दोनों को सटा कर रख दिया गया उसके बाद या तो एक कवर प्लेट लगाएंगे और या दो कवर प्लेट लगाएंगे हुआ है करफे गारर सकते है अगर सिर्फ यहां पर लगा देंगे और यहां पर होग्या लेकिन इसकी स्ट्रेंद बहुत कम होती है मोस्टी जो हम यूज करते हैं वो डवल कवर प्लेट यूज करते हैं कि अब यहां पर हो जाएगा और एक रिवेट इस तरफ हमेशा यह दो रिवेट लगाया जाता है लेकिन इसको सिंगली रिवेट बट जॉइंट बोलते हैं दो रिवेट होने के बाद भी हम इसको सिंग्ली मुघट म३ोटे है क्यों कि ज्वाइन्ट के एक तरफ एक ही रिवट लगाया गया है सभ्सक्राइब ग्रून की बात किया जाएगा तो इस ज्वाइन्ट के पहले दो रिव्ड लगा होगा और इस जॉइंट के इधर भी दो रिवट लगा होगा अगर इसके हम फ्रेंट ब्यू की बात करें तो एक प्लेट मान लो यह हो गया कि दूसरा प्लेट यह हो गया अब इसके उपर कवर ब्लेट लगा दिया गया है और यह लुएट लाइन हो गया गया है कि दिदेख लाइन परना अंबर आफ रिवेट कितने भी हो करेगा number of rivet line एक प्रेंट लगा हुआ है यहां पर टेंसाइल लोड लगा लेगा कि यहां पर टेंसाइल लोड लगा हुआ है है तो माझे अजय जादा लगा हुआ है तो ऑफ की लंबाई हम बरहा देते हैं इस लेंद को बोलते हैं लैप लेंद हुआ थीас है कि यह आपका सिंगली रिवेट लाप जोइंड और यह है सिंगधी रिवेट रवं को इसी प्रिकार आप डबली भी कर सकते हैं डबली में क्या हो जाएगा यहां पर दो रिवेट लग जाएगा और यहां जो दिखंगे को दो कि दमाईन दीखेगा ऐसे यहां पर जब डब स्थे को सुना दरीट तो इस यहां is वीदी मोटाई दोनों का से लापता है यह भी तो यह और अगर मालेजिए दोनों प्लेट की थिकनेस अलग-अलग है तब बट जॉइंट का यूज नहीं करेंगे तब उस केस में हम लैब जॉइंट का यूज किया जाता है तो मैं समझता हूं कि आपको यह जॉइंट के जो टाइफ है वह समझ में आ गया होगा और अगले बट बट जॉइंट और बट जॉइंट